नमस्कार everyone, a very warm welcome to my YouTube channel Sherag skin care. Guys, कैसे हैं आप सब? चेहरे पे पिंपल्स निकलना एक आम बात है। जब हम टीनेज में होते हैं तो हमारे फेस पे एक्सेस पिंपल्स निकलते हैं, क्योंकि तब हमारे हार्मोन्स जो है वो इम्बैलेंस होते हैं, उसकी वजह से हमारे फेस पे पिंपल्स निकलते हैं। बट उम्र बढ़ने के साथ साथ भी कई बार इस प्रॉब्लम का सामना करना पड़ता है। उसका बहुत सारे रीज़न हो सकते हैं। अगर आप अपनी डाइट में जंक फूड ज़्यादा यूज़ कर रहे हो या फ्राइड यूज़ कर रहे हो, पानी की मात्रा कम ले रहे हो, या आपका बाहर पोल्यूशन में जाना, धूल मिट्टी में रहना ज़्यादा हो रहा हो और उसकी वजह से भी ये पिंपल्स निकलते हैं। मैं हमेशा आपके साथ पिंपल्स के ऊपर बहुत इजी सी DIY share करती रहती हूँ, जिसके बहुत सारे लोगों को बेनिफिट भी हुआ है। आज की DIY भी बहुत ही ज़्यादा सिंपल सी है। तो इस DIY को बनाने के लिए आपको एक बॉल में लेना है चावलों का आटा। अगर चावलों का आटा अवेलेबल नहीं है तो आप उसकी जगह बेसन यानी कि ग्राम फ्लोर भी यूज़ कर सकते हैं।
एक
चम्मच चावलों का आटा आपको लेना है। आपको इसमें एक गोली ऐड करनी है, वो है aspirin की। ये वैसे तो सिर दर्द की गोली है, बट ये पिंपल्स को रिमूव करने के लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल है। ये स्किन को ग्लोइंग बनाती है, चेहरे के dark spots को, पिगमेंटेशन को लाइटन करती है और चेहरे की झुर्रियों को भी रिड्यूस करती है। ये आपको किसी भी केमिस्ट स्टोर से ईजिली अवेलेबल हो जाएगी। एक aspirin की गोली को अच्छे से क्रश करके चावलों के आटे में या बेसन जो भी यूज़ करेंगे आप, उसमें ऐड कर देना है। थोड़ी सी हल्दी ऐड करनी है। और अगर आपकी स्किन बहुत ज़्यादा ड्राई है तो आप इसको दूध के साथ मिक्स कर लीजिए। अगर आपकी स्किन ऑयली है तो आप गुलाब जल की हेल्प से इसको मिक्स कर लीजिए। और बहुत थिक पेस्ट नहीं बनानी है, थोड़ी पतली रखनी है जो आपके चेहरे के ऊपर अच्छे से अप्लाई हो जाए। और साथ में गाइस, अगर आप मेरी ऐसी इंटरेस्टिंग इजी सी DIY हमेशा देखते रहना चाहते हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि मैं हफ्ते में 3 वीडियोस आपके साथ शेयर करती हूँ। मैं जब भी कोई न्यू वीडियो अपडेट करूँगी तो उसकी नोटिफिकेशन जो है वो सबसे पहले आप तक पहुँच जाएगी। अगर आपके फेस पे एक्सेस पिंपल्स हैं तो आप दिन में एक बार इसको अप्लाई करेंगे रेगुलर। 5 से 7 मिनट तक फेस पे अप्लाई करने के बाद फेस को नॉर्मल वाटर से क्लीन कर लेंगे। धीरे धीरे आपके जो पिंपल्स है वो सूखने लगेंगे और उसके बाद वो ख़त्म हो जाएंगे और आपके मार्क्स भी काफ़ी हद तक रिड्यूस हो जाएंगे। अगर आपके चेहरे पे 2 या 3 पिंपल्स हैं तो आप इस गोली को अच्छे से क्रश करके थोड़ा सा गुलाब जल या फिल्टर वाटर डाल के एक पेस्ट बना के सिर्फ वहाँ पे लगाना है जहाँ पे पिंपल्स है। वहाँ पे उसको थोड़ा सा लगा के 5 से 7 मिनट तक रखने के बाद उसको रिमूव कर देना है। तो इन 2 तरीकों से आप अपने पिंपल से हमेशा के लिए छुटकारा पा सकते हैं। सो इस वीडियो रिलेटेड आपकी कोई भी क्वेरी हो तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं। सो मैं मिलती हूँ आपको अपनी नेक्स्ट वीडियो में एक ईजी सी DIY के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।